Hi students, welcome to Disha Hindi classes. आज हम इस वीडियो में हिंदी कहानियों के बारे में जानेंगे। कहानी जो होता है कि हम जो बोलचाल की भाषा में बोले जाता है उसे कहानी कहते हैं। जितनी जैसे कि हम जो लैंग्वेज में बात करते हैं, किसी काल्पनिक भी कह सकते हैं या तो हम जो घटना के बारे में भी कहानी बोल सकते हैं। कहानी के रूप में उसे रच लिख कर बोल सकते हैं, उसी को ही कहानी कहते हैं। मनुष्य ने कहना सीखा तभी से ही कहानी का आरंभ हुआ है। और कुछ कुछ विद्वानों ने मतलब जो कहानीकार है उन लोग उनके मतानुसार हिंदी कहानी का उद्गम तो गुरुनाण्य की बृहत कथा से ही आरंभ हुए। कथा सरिता सागर, पंचतंत्र कथा है, ये सारे पंचतंत्र कथा से भी हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। हितोपदेश मतलब उपदेश देना आदि कथाओं से हम जो जुड़े हुए हैं। अभी जो हम बोल रहे हैं वो देवनागरी भाषा है, देवनागरी हिंदी है। पहले कहानियाँ खड़ी बोली कहा खड़ी बोली में लिखा करते थे। उस समय पश्चात साहित्य के प्रभाव से गद्य लेखन आरंभ हुआ है और उसी के बाद कहानी। प्रेमचंद के अनुसार कहानी ऐसा उद्यान नहीं है जिसमें भांति भांति के फूल और बेल बूटे सजे हुए, जैसे कि बल्कि वो गमला, फूलों का गमला जिसमें एक ही पौधे में पौधे में बहुत सारे खुशबूदार फूल हो, इस तरह कहानी को उन्होंने रचा है। गद्य की समस्त विधाओं में कहानी अत्यंत रोचक तथा मन को आकर्षित करने वाली कला है। कहानी विकास क्रम को चार चरणों में बांटा गया है। प्रथम चरण और द्वितीय चरण, तृतीय चरण, इस तरह चरणों में बांटा गया है। प्रथम चरण में विकास मतलब जहाँ पर विकास अनुवादों से हुआ है। इस चरण की प्रारंभिक कहानी है रानी केतकी की कहानी और तथा राजा भोज का सपना। ये सारे कहानियों को अनुवाद किया गया है, मतलब अंग्रेजी से और बंगाल से हिंदी भाषा में अनुवाद, अनुवाद यानी ट्रांसलेशन करना। इस इसे जिसका प्रकाशन सरस्वत पुत्रिका में प्रकाशित हुआ है। प्रथम चरण की महत्वपूर्ण कहानी बंग महिला की दुलाई वाला ने विशेष ख्याति प्राप्त की है। दूसरा चरण यह है कि कहानी विकास में द्वितीय चरण में जयशंकर प्रसाद ने छोटी छोटी कहानियों का निर्माण किया है। अर्थात प्रसाद जी छोटी कहानियों में प्राण प्रतिष्ठा कर दी है। उनकी प्रतिभा के संस्पर्श से कहानी कला और चरण उत्कर्ष को पहुंची है। प्रसाद जी मूलतः कवि थे। कवि मतलब किसे कहते हैं? जो पोएट्री लिखते हैं उन्हें कवि कहते हैं। अतः उनकी कहानियाँ भी हृदय को स्पर्श करने वाली हैं। मानव जीवन के सुख दुख, हास परिहास, करुण रुदन आदि का सफल चित्रण हमें प्रसाद जी की कहानियों में ही मिलता है। इनकी कहानियाँ ऐतिहासिक और कल्पना प्रधान होती है। कल्पना मतलब इमेजिन करना। आकाशदीप, पुरस्कार, बिसाती, मधुआ और ममता इनकी विख्यात कहानियाँ। प्रसाद जी के बाद विश्वम्भरनाथ शर्मा ने कहानी के क्षेत्र में पदार्पण किया है। इनकी कहानियाँ प्राय सामाजिक रही है और उनकी कहानियों में शहरी जीवन अनेक चित्र अंकित हुए हैं। 1915 में गुलेरी की प्रथम कहानी है उसने कहा था, सरस्वती में प्रकाशित हुई है। कहानी के द्वितीय चरण में प्रेमचंद का आगमन हुआ है। उसी समय से प्रेमचंद युग प्रारंभ हुआ है। प्रेमचंद ग्रामीण जीवन के कलाकार थे। मुंशी प्रेमचंद की प्रथम हिंदी कहानी है पंच परमेश्वर है, जो कि सरस्वती में प्रकाशित हुई है। तृतीय चरण में हिंदी कहानी के विकास का तृतीय चरण केंद्रीय है, आगमन में प्रारंभ होता है। इनकी कहानी बाल मनोविज्ञान तथा मनोवैज्ञानिक कहानी होती है। मनोवैज्ञानिक मतलब बाल मनोविज्ञान, उनका साइकोलॉजी किस किस तरह होते हैं। इनकी कहानियों में युग की नवीन संभावनाओं और भावनाओं के दर्शन होते हैं। उनमें नवीनता और सजीवता है। इन्होंने कहानी को मनोरंजन के धरातल से ऊपर उठाकर गंभीरता के शिखर पर रख दिया था। उनकी कहानियाँ ऐसे हैं कि मास्टर जी, पत्नी जानवी, पाजेब, एक रात, बाजार दर्शन, इस तरह के उनके कहानियाँ हैं। तृतीय चरण में आग्नेय ने भी कहानी कला में विशेष निपुणता पाई है। इनकी कहानियों में क्रांति, आक्रोश, अंतर्बद्ध आदि में मनोविश्ला विश्लेषण और सामाजिक चेतना के नए स्वर मिलते हैं। इनके अतिरिक्त मोहनलाल मेहता वियोगी, विष्णु प्रभाकर, देवेंद्र सत्यार्थी, चंद्रगुप्त विद्यालंकर, वाचस्पति सारे तृतीय चरण में प्रसिद्ध कहानीकार माने जाते हैं। चतुर्थ चरण में कहानी के चतुर्थ चरण इसमें कहानीकार आते हैं जिनकी कहानियाँ नई कहानी की उपाधि प्राप्त कर चुकी है। अब नई कविता की तरह नई कहानियों को स्वीकार कर लिया गया है। ये नई कहानी स्वतंत्रता के बाद की कहानी है, मतलब आफ्टर 1947। आज के नए कहानीकारों में धर्मवीर भारती, मोहन राकेश, नरेश मेहता, कपिलेश्वर, राजेंद्र यादव, ये सारे कहानीकार हैं। ये मतलब अच्छे से कहानी लिखने फेमस है इस आफ्टर 1947 के बाद। तो इस इस कहानी का उपसंहार यह है कि कहानी साहित्य के अन्य विधाओं से अधिक शक्तिशाली और विकासशील यथार्थ तथा जी यथार्थ तथा जीवन की वास्तविकता का सच्चा प्रतिनिधि है। मतलब जो घटित घटनाओं के बारे में या काल्पनिक के बारे में लिखी जाने वाली कहानी को कहानी कहते हैं। तो बच्चों, मैं आशा करती हूँ कि आपको यह वीडियो समझ में आया हो। आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने मित्रों को शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।